राष्ट्रीय संत श्री श्री रविशंकर बाबा महाकाल के दरबार में दर्शन व पूजन करने पहुँचे, जहाँ उन्होंने बाबा महाकाल का पंचामृत अभिषेक किया। इस दौरान उन्होंने राम मंदिर मुद्दे पर चर्चा करते हुए कहा कि देश के एक बड़े मुद्दे पर फैसला आने वाला है। लोगों से अपील है कि बड़ा उत्सव ना मनाएँ, आपसी सौहार्द के साथ रहें, भाईचारा बनाए रखें। हमारे देश की एक गरिमा है, गरिमा के विपरीत कोई कार्य ना करें। राष्ट्रीय संत श्री श्री रविशंकर विश्व प्रसिद्ध बाबा महाकाल के दरबार में मत्था टेकने पहुँचे, जहाँ वे बाबा की भक्ति में लीन दिखाई दिए। पंचामृत अभिषेक और पूजन करने के बाद उन्होंने मीडिया से चर्चा करते हुए कहा कि वे काफ़ी समय के बाद उज्जैन बाबा महाकाल के दर्शन करने पहुँचे और दर्शन करने का सौभाग्य मिला है। यहाँ काफ़ी अच्छी दर्शन व्यवस्था है, आम श्रद्धालु के लिए अच्छी व्यवस्था है। वहीं राम मंदिर मुद्दे पर चर्चा करते हुए कहा कि देश का जो सबसे बड़ा मुद्दा है उस पर फैसला आने वाला है। मैं सबसे अनुरोध करूंगा सब शांति से रहें और कोई बड़ा उत्सव ना मनाएं और कोई धरना प्रदर्शन ना करें। आपसी भाईचारे के साथ रहें, शांति सौहार्द बनाए रखें। भारत देश की एक गरिमा है, इस गरिमा को हम ना भूलें। अफवाहों में ना आए, उन पर ध्यान ना दिया जाए।
मैं बहुत साल बाद आया हूँ इधर। व्यवस्था बहुत अच्छी हो गई है, लोगों को आने जाने में, दर्शन करने में बहुत सुविधा है, बहुत अच्छा हुआ है।
स्वामी जी, ये देश का सबसे बड़ा फैसला।
और देश का जो सबसे बड़ा मुद्दा है अयोध्या पर अभी फैसला आने वाला है, तो मैं सबसे अनुरोध करूंगा सब शांति से रहिएगा, कोई बड़ा उत्सव वगैरह मत मनाइए या कोई तरह किसी तरह का कोई धारणा वरना ऐसे कोई ना करें। आपसी भाईचारा सौहार्द को बनाए रखना और भारत देश का ये गरिमा है, इस गरिमा को हम भूले ना। तो हम अफवाहों में मत आए, अफवाहों पर पढ़कर अपना संतुलन न खोएं, यही मैं सबसे प्रार्थना।
ब्यूरो रिपोर्ट, खबर Madhya Pradesh.